उत्तर प्रदेश की आदित्यनाथ सरकार अब अंधेर नगरी और चौपट राजा बन गई है। उत्तर प्रदेश में मानवता को मौत की घाट उतार दिया गया। हम मौन साधे नहीं रह सकते। यह हमला सोनभद्र का नरसंहार देश के गरीब और किसान पर है। गांव उम्भा सोनभद्र में नरसंहार के पीड़ितों को न्याय देने की बजाय श्री अजय सिंह बिष्ट उर्फ आदित्यनाथ जी एक तरफ तो श्रीमती PriyankaGandhi और विपक्ष अन्य विपक्षी दलों के नेताओं को गिरफ्तार कर प्रजातंत्र का दमन चक्र चला रहे हैं और दूसरी तरफ सोनभद्र नरसंहार के आरोपियों का आदित्यनाथ सरकार संरक्षण कर रही है, उन्हें बचा रही है। ये हत्याएं संस्थागत मानी जाएं और अभी मैं उन उसके कुछ साक्ष्य आपके समक्ष रखूंगा। भारतीय जनता पार्टी ने उत्तर प्रदेश को अपराध प्रदेश बना दिया है। कल से congress महासचिव श्रीमती प्रियंका गांधी वड्रा को गिरफ्तार कर चुनार गेस्ट हाउस में नजरबंद कर रखा है। श्रीमती PriyankaGandhi और congress के नेताओं का कसूर इतना ही है कि वो सोनभद्र जाकर पीड़ित परिवारों के आंसू पोंछना चाहती थी और दुख साझा करना चाहती हैं, जिन्होंने खुलेआम हो रही गुंडागर्दी के चलते परिवार के 10 सदस्यों की हत्या का खौफनाक मंजर अपनी आंखों से देखा। दूसरी ओर आदित्यनाथ सरकार ने पूरे उम्भा गांव को छावनी में तब्दील कर दिया है। यहां तक कि भाजपा सरकार के आदेश पर गांव में आने जाने पर भी संपूर्ण प्रतिबंध है। जैसे गांव के गरीब आदिवासी, गांव का गरीब किसान जिनके परिवारों की हत्या हुई है, वो पीड़ित ना होकर भाजपा की नजर में आतंकवादी या उग्रवादी हों।
कल मुख्यमंत्री श्री आदित्यनाथ जी ने एक पत्रकार गोष्ठी में सोनभद्र नरसंहार को लेकर पूरे देश को झूठ बोला और बरगलाया। सही तथ्य इस प्रकार से हैं। 19 अक्टूबर 2017 को आदित्यनाथ सरकार ने आदिवासियों की जमीन का गैर कानूनी तरीके से प्रमुख दोषी यज्ञदत्त भुर्तिया के हक में इंतकाल कर दिया। 24 जुलाई 2018 भारतीय जनता पार्टी की सरकार दोषियों के साथ मिलकर उन आदिवासी किसानों की जमीन पर कब्जा करवाना चाहती थी। इसीलिए यज्ञदत्त के भतीजे राजकुमार सिंह के दरख्वास्त पर आदिवासी किसानों पर भारतीय दंड संहिता इंडियन पीनल कोड की धारा 506, 554, 447 में मुकदमा दर्ज कर लिया गया ताकि वो जमीन को खाली कर दें। भाजपा सरकार का दोषियों के साथ मिलकर षड्यंत्र यहीं खत्म नहीं हुआ। 29 अक्टूबर 2018 दो और एफआईआर उन किसानों के ऊपर जिनकी जमीन का कब्जा दंगई लेना चाहते थे जबरन तरीके से, उन पर दर्ज की गई। एक एफआईआर और दर्ज की गई यज्ञदत्त के भतीजे राजकुमार सिंह के दरख्वास्त पर, धारा 144, एक सौ उनचास, तीन सौ बावन, चार सौ सत्ताईस, चार सौ सैंतालीस, पांच सौ चार, पांच सौ छह भारतीय दंड संहिता में। और एक दूसरी एफआईआर दर्ज की गई सोनू कुमार जो यज्ञदत्त के रिश्तेदार हैं उनकी दरख्वास्त पर आदिवासी किसानों पर, धारा 506, 504, 447, एक सौ उनचास। लक्ष्य केवल एक था, इतने मुकदमे उन आदिवासी किसानों पर दर्ज कर दो कि वो दशकों से जोत रहे अपनी जमीन को खाली करने पर मजबूर हो जाएं। आखिर में उन आदिवासी किसानों ने कानून के तहत जिला अधिकारियों को गुहार लगाई। 6 जुलाई 2019 को आदित्यनाथ सरकार के जिला अधिकारियों ने भारतीय जनता पार्टी की सरकार के इशारे पर जो गैर कानूनी इंतकाल यज्ञदत्त के हक, हक में हुआ था उसे खारिज करने की आदिवासियों की दरखास्त को ही खारिज कर दिया।
ताकि उन जमीन पर कब्जा हो सके। 6 जुलाई को आदिवासियों की दरखास्त को जिला अधिकारी खारिज करते हैं और 17 जुलाई 2019 को 200 गुंडे, बंदूकें, लाठियां, भाले और दूसरे हथियारों से लैस होकर उम्बा गांव में उन गरीबों किसानों पर हमला करते हैं और 3 महिलाओं सहित परिवार के 10 सदस्यों को मौत की घाट उतार देते हैं। 48 व्यक्ति घायल होते हैं। उन्नी-, 19 जुलाई 2019 को जब आदिवासियों से शांति प्रिय तरीके से मिलने के लिए प्रियंका जी जाना चाहती हैं तो उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाता है। दोस्तों, ये अगर आदित्यनाथ सरकार का संस्थागत षड्यंत्र नहीं तो क्या है? सच्चाई यह है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार अपराधियों से संलिप्त है और उनका संरक्षण कर रही है। हम केवल 4 सवाल पूछना चाहते हैं, आदित्यनाथ जी और भाजपा को जवाब देना होगा। सोनभद्र नरसंहार के दोषियों को पकड़ने व सजा देने की बजाय पूरे उम्भा गांव को पुलिस छावनी में तब्दील कर गांव के अंदर और बाहर जाने पर पुलिस पाबंदी लगा भारतीय जनता पार्टी की सरकार क्या साबित करना चाहती है? क्या वो अपराधियों के साथ है, दोषियों के साथ है या पीड़ितों के साथ? दूसरा सवाल, आदित्यनाथ सरकार ने किस कानून के तहत पिछले 24 घंटे से श्रीमती प्रियंका गांधी को गिरफ्तार कर रखा है? आदित्यनाथ जी श्रीमती प्रियंका गांधी से इतने घबराते और डरते क्यों हैं? भाजपा सरकार श्रीमती प्रियंका गांधी से इतनी घबराती और डरती क्यों है? तीसरा प्रश्न, क्या उत्तर प्रदेश में अब विप-, विपक्षी नेताओं के जाने पर प्रतिबंध है? क्या कारण है कि श्रीमती प्रियंका गांधी वड्रा सोनभद्र नरसंहार के पीड़ितों से गांव जाकर नहीं मिल पा रही? क्या कारण है कि आज भी जब सुबह तड़के 6 बजे से उन आदिवासी परिवारों के कुछ सदस्य प्रियंका जी से मिलने चुनार गेस्ट हाउस में आए तो 6 बजे से 6 घंटे तक पुलिस ने उन्हें धक्के मारकर रोके रखा और प्रियंका जी से मिलने नहीं दिया। आधा घंटा पहले मुलाकात हो पाई। और चौथा, क्या का, क्या उत्तर प्रदेश में अब कानून और संविधान का शासन खत्म हो गया है? क्या संगठित अपराध, हत्या, बलात्कार, डकैती, चोरी, गुंडई, दंगई अब ये आदित्यनाथ सरकार की पहचान बन गए हैं?
इन सवालों का जवाब भारतीय जनता पार्टी को और आदित्यनाथ जी उर्फ अजय सिंह बिष्ट जी को उत्तर प्रदेश और देश की जनता को देना पड़ेगा।